नमस्कार दोस्तों, स्टडी विथ MASTI चैनल पर आप सभी लोग का स्वागत है। और हम लोग देखेंगे UPSSSC द्वारा जो परीक्षाएं हुई हैं उनमें जो प्रश्न आए हैं उसको देख रहे हैं। देखिए, ये जूनियर असिस्टेंट परीक्षा 2019 का फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन है। तो 1 से 50 तक का क्वेश्चन इससे पहले वाले वीडियो में पड़ा हुआ है और ये हम लोग 51 तक देखेंगे, 51 से देखेंगे और 97 तक है, तो इस टाइम इसको फिनिश कर दिया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? आपको ये बताना है कि इसमें से कौन सा शब्द जो है सूर्य का पर्यायवाची नहीं है। तो बताइए, देखिए यहाँ पर दिनकर, दिवाकर और प्रभाकर सूर्य के पर्यायवाची हैं, जबकि हिमकर जो है सूर्य का पर्यायवाची नहीं है। ये किसका पर्यायवाची है? ये चंद्रमा का पर्यायवाची है। और जो सूर्य का पर्यायवाची नहीं हुआ ये आपका आंसर होगा, ऑप्शन सी आपका आंसर होगा दोस्तों। चलिए आगे चलते हैं। हिमकर सूर्य का नहीं बल्कि चंद्रमा का पर्यायवाची है। सूर्य के अन्य पर्यायवाची हैं दिनकर, दिवाकर, प्रभाकर, भानु, आदित्य, अंशुमाली, रवि। तो <clears throat> सूर्य का जो है मुख्य पर्यायवाची जो याद करने लायक दिख रहा है क्या है? आदित्य हो गया और अंशुमाली हो गया, आदित्य अंशुमाली। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 52 का आंसर करिए फटाफट। सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है, बताइए इनमें से कौन सा जो सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है? तो देखिए, वाणी, वीणा पाणी और शारदा सरस्वती के पर्यायवाची हैं, जबकि कमला जो है सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है। कमला किसका पर्यायवाची है? लक्ष्मी का पर्यायवाची है। इस प्रकार से आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, वाणी, वीणा पाणी, शारदा, ये सब सरस्वती के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। कमला लक्ष्मी का पर्यायवाची है। सरस्वती के अन्य पर्यायवाची क्या है? वागीसा, वाक, गिरा, शारदा, वीणा पाणी, वीणा, ब्राह्मी, भारती। तो ये सब जो है सरस्वती के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलेंगे दोस्तों। तो इसमें हम लोग देख लेते हैं कि सरस्वती के मुख्य मुख्य पर्यायवाची कौन कौन से हैं।
सरस्वती, सरस्वती, सरस्वती के मुख्य मुख्य पर्यायवाची कौन कौन से हैं? वागीसा, वाक, गिरा। गिरा को लिख लीजिए, वाक को लिख लीजिए, ब्राह्मी को लिखिए, वागीसा भी लिख लीजिए। तो इसको लिखने का मतलब कि थोड़ा सा दिमाग पर जोर दीजिए इसको। वागीसा, वाक, ब्राह्मी, गिरा, ये जो है सरस्वती के पर्यायवाची हैं, जबकि कमला लक्ष्मी का पर्यायवाची है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। इनमें शत्रु का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? बताइए, शत्रु का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो इसमें देखिए अरु, अरि, बैरी, रिपु, ये शत्रु के पर्यायवाची हैं, जबकि अहि जो है शत्रु का पर्यायवाची नहीं है, किसका पर्यायवाची है? सांप का पर्यायवाची है। इस प्रकार से क्या हो जाएगा आंसर? ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए शत्रु का पर्यायवाची हो गया अरि, बैरी, रिपु। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अहि शत्रु का पर्यायवाची नहीं है, किसका पर्यायवाची है? सांप का पर्यायवाची है। शत्रु के पर्यायवाची हैं अरि, रिपु, बैरी, दुश्मन, अमित्र इत्यादि। सांप के पर्यायवाची कौन कौन से हो गए? भुजंग, विषधर, ब्याल, फणी, उरग, पन्नग, नाग इत्यादि। तो हम लोग देखेंगे किसका किसका शत्रु का पहले देख लीजिए। शत्रु का हो गया अरि, रिपु, बैरी, दुश्मन, अमित्र, ये सब ठीक है। अब देखेंगे सांप के कौन कौन से हैं। सांप में ब्याल लिखिए, फणी, उरग, पन्नग और नाग। तो नाग तो ठीक है, नाग याद रहता है लोगों को। तो ब्याल, उरग, पन्नग ये सांप के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। इनमें से स्वर्ग का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? बताइए, स्वर्ग का पर्यायवाची नहीं है। फटाफट आंसर करिए। तो इसमें देखते हैं, देखिए त्रिदशालय, त्रिदशालय स्वर का पर्यायवाची है। त्रिदिव ये भी स्वर का पर्यायवाची है। नाक भी स्वर का पर्यायवाची है, नाक। जबकि गौ जो है स्वर का पर्यायवाची नहीं है, किसका पर्यायवाची है? ये गाय का पर्यायवाची है। गौ जो है गाय का पर्यायवाची। इस प्रकार से ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी आपको करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। स्वर के पर्यायवाची हैं कौन कौन से? त्रिदशालय, त्रिदिव, नाक, द्यौ, दिव्यधाम, परमधाम, सुरलोक, देवलोक। गौ स्वर के पर्यायवाची नहीं बल्कि गाय का पर्यायवाची है। गौ जो गाय का पर्यायवाची, गाय के अन्य पर्यायवाची है धेनु, सुरभि, भद्रा। तो यहाँ पर देख लेते हैं गाय के कौन कौन से पर्यायवाची। धेनु तो ठीक है, सुरभि भी ठीक है, भद्रा, भद्रा और गौ ये जो है गाय के पर्यायवाची हैं। और स्वर के पर्यायवाची बहुत महत्वपूर्ण दिख रहा है। स्वर का पर्यायवाची क्या क्या हो जाएगा? त्रिदशालय, त्रिदशालय, त्रिदीव, नाक, द्यौ, दिव्यधाम, परमधाम, सुरलोक, देवलोक, ये सब ये सब ठीक है। तो त्रिदशालय, त्रिदीव, नाक और दौ, ये सब जो स्वर के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। नाहर के लिए समुचित पर्यायवाची शब्द है नाहर, बताइए। नाहर जो होता है शेर का पर्यायवाची होता है। ऑप्शन डी आपके यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। नाहर का समुचित पर्यायवाची शेर है। शेर, शेर, नाहर, केसरी, मृगेंद्र, वनराज आदि सिंह के पर्यायवाची हैं। नाहर के लिए समुचित पर्यायवाची शेर है। शेर, नाहर, केसरी, मृगेंद्र, वनराज आदि सिंह के पर्यायवाची हैं। तो सिंह का पर्यायवाची में क्या क्या महत्वपूर्ण निकल निकल के आ रहा है? नाहर, शेर को भी याद रख लीजिए, कंफ्यूज मत कर जाइएगा। शेर, केसरी, मृगेंद्र, वनराज, सिंह के पर्यायवाची हैं। तो ये सब जो हो गया, मृगेंद्र लिख लीजिए एक, नाहर, शेर, मृगेंद्र, केसरी, ये सब शेर के पर्यायवाची हैं, सिंह के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 56 का आंसर करिए फटाफट। बताइए दोस्तों फटाफट, नौका का विकल्पों में से सही पर्यायवाची शब्द चुनिए। नौका का बताइए, तो नौका के यहाँ पर पर्यायवाची होगा, बताइए नौका का पर्यायवाची क्या क्या होगा बताइए। तो नौका का पर्यायवाची होगा तरणी, तरणी और जलयान दोनों होता है। तो ए एंड सी आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, तरणी जलयान। चलिए आगे चलते हैं। नौका के पर्यायवाची हैं तरणी जलयान दोनों हैं। नौका के अन्य पर्यायवाची हैं नाव, जलपात्र, तरी, बेड़ा, डोंगी, पतंग, नैया, नाव। तो ये सभी जो है नौका के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं। तो नौका, नौका के पर्यायवाची क्या क्या हो जाएंगे? तरणी, तरणी, तरणी हो गया, जलयान हो गया, उसके बाद नाव हो गया, जलपात्र हो गया, तरी हो गया, तरी, बेड़ा, डोंगी, पतंग, नैया, नाव, ये सब जो है नौका के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 57 के आंसर करिए फटाफट। निंदा का पर्यायवाची है, निंदा का पर्यायवाची बताना है आपको 57 में। तो निंदा का पर्यायवाची हो जाएगा कुत्सा, ऑप्शन ए आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। निंदा का पर्यायवाची हो जाएगा कुत्सा। चलिए आगे चलते हैं। कुत्सा निंदा का पर्यायवाची है, इसके अन्य पर्यायवाची हैं बदनामी, बुराई, अपयश आदि। स्तुति निंदा का विलोम है, स्तुति निंदा का विलोम है, स्तुति जो है निंदा का विलोम है, प्रश्न में दिया हुआ था। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों।
हमें सूर्य नमस्कार करना चाहिए, रेखांकित शब्द का पर्यायवाची शब्द बताइए। सूर्य नमस्कार बताइए। तो सूर्य का यहाँ पर पर्यायवाची आपसे पूछा जा रहा है, तो सूर्य का पर्यायवाची आप जानते हैं कि दिनकर होता है, यही आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। सूर्य जो है का पर्यायवाची दिनकर है। सूर्य के अन्य पर्यायवाची हैं दिवाकर, भानु, भास्कर, दिनेश। सूर्य के अन्य पर्यायवाची हैं दिवाकर, भानु, भास्कर, दिनेश। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। चुनकर उसे चिन्हित करें। चिरंतन, चिरंतन का पर्यायवाची आपको बताना है, बताइए। चिरंतन, चिरंतन का पर्यायवाची होगा शाश्वत, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। चिरंतन को जो हमेशा रहने वाला, शाश्वत में भी हमेशा रहने वाला। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। चिरंतन का पर्याय शाश्वत होता है। अनश्वर एवं प्राचीन इसके पर्याय हैं। अनश्वर एवं प्राचीन भी इसके पर्याय हैं। तो अनश्वर हो ही जाएगा और प्राचीन भी हो जाएगा। चिरंतन का पर्याय पर्यायवाची शाश्वत, अनश्वर, प्राचीन। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अनल, अनल का पर्यायवाची बताइए आप लोग। तो अनल का पर्यायवाची हो जाएगा अग्नि, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। चलिए और आगे चलते हैं। अनिल हवा का होता है। अनल का अर्थ आग होता है, इसका पर्यायवाची अग्नि है। अनल, आग, अग्नि ये सब पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। आविर्भाव, आविर्भाव का पर्यायवाची बताइए। आविर्भाव का पर्यायवाची होगा उद्भव, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। आविर्भाव का अर्थ उत्पन्न होता है, इसका पर्यायवाची होता है उद्भव। आविर्भाव का पर्यायवाची उत्पन्न, पर्यायवाची उद्भव। आविर्भाव का अर्थ उत्पन्न होता है, पर्यायवाची उद्भव। आसक्ति, आसक्ति का पर्यायवाची बताइए।
आसक्ति का पर्यायवाची होगा अनुरक्ति, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। आसक्ति का पर्याय अनुरक्ति, अनुराग, लगन, लिप्तता इत्यादि है। आसक्ति का पर्याय जो है अनुरक्ति, अनुराग, लगन, लिप्तता इत्यादि है। चलिए आगे चलते हैं। मनसिज, तो बताइए दोस्तों मनसिज का पर्यायवाची होगा, तो मनसिज जो है कामदेव का पर्यायवाची है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। चलिए आगे चलते हैं। मनसिज, कंदर्प, मनोज, स्मर, अनंग इत्यादि कामदेव के पर्यायवाची हैं। तो कामदेव का देख लीजिए, मनसिज, कंदर्प, मनोज, स्मर, अनंग, ये सभी महत्वपूर्ण है। मनसिज, कंदर्प, मनोज, स्मर, अनंग, ये सब कामदेव के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। ऋतुपति, ऋतुपति का आंसर करिए। ऋतुपति का पर्यायवाची आपको बताना है। ऋतुपति, तो ऋतुपति का यहाँ पर पर्यायवाची हो जाएगा बसंत और मधुमास, सी और डी दोनों आंसर होगा, बसंत और मधुमास। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। ऋतुपति, मधुमास, मधु ऋतु, ऋतुराज, कुसुमाकर आदि बसंत के पर्याय हैं। बसंत और मधुमास, सी और डी दोनों ऑप्शन होगा। ऋतुपति, मधुमास, ऋतु, मधु ऋतु, ऋतुराज, कुसुमाकर आदि बसंत के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। उपयुक्त पर्यायवाची शब्द चुनिए। कमल का पर्यायवाची बताना है, बताइए। पैंसठ में कमल का पर्यायवाची आपको बताना है, तो कमल का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? पुंडरिक, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। कमल का पर्यायवाची है पुंडरिक। इसके अन्य पर्यायवाची हैं शतदल, अब्ज, सरसिज, इंदीवर, तामरस, सारंग, उत्पल, कोकनद, राजीव आदि।
ये कह रहा है कि कुसुम पुष्प प्रसून फूल के पर्यायवाची हैं। कुसुम पुष्प प्रसून फूल के पर्यायवाची हैं। तो हम लोग कमल के पर्यायवाची एक बार देखते हैं जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है। देखिए पुंडरीक तो याद रहता है, शतदल भी ठीक है, अब्ज ये कमल का पर्यायवाची है, सरसिज, इंदीवर, ताम्र, सारंग, सारंग, सारंग यहाँ पर होगा, ये नहीं होगा, उत्पल, कोकनद, राजीव ठीक है। और इसमें एक तो और नोट कर लीजिए, ताम्रस को भी नोट करिए, ये जो दिया है ताम्रस भी महत्वपूर्ण है। तो अब्ज, सरसिज, सारंग, उत्पल, कोकनद, ताम्रस ये सब जो है कमल के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अभिलाषा, अभिलाषा का पर्यायवाची बताइए। अभिलाषा का पर्यायवाची होगा आकांक्षा, आकांक्षा। अभिलाषा का पर्यायवाची होगा आकांक्षा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अभिलाषा का पर्यायवाची आकांक्षा है। इसके अन्य पर्यायवाची हैं इच्छा, कामना, चाह, लिप्सा, लालसा, मनोरथ। अहंकार के पर्यायवाची दर्प, अहंकार के पर्यायवाची दर्प, दंभ, अभिमान, घमंड। और विकार के पर्यायवाची क्या हो जाएगा? बिगाड़, विकृति, खराब, दोष, बुराई। तो यहाँ पर आपको ठीक है, सब ठीक ही है। लिप्सा, मनोरथ, ये सब जो अभिलाषा के ही पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। आकाश का पर्यायवाची आपको बताना है, बताइए। तो आकाश का पर्यायवाची होता है व्योम, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। चलिए आगे चलते हैं। आकाश का पर्यायवाची व्योम है, इसके अन्य पर्यायवाची हैं द्यौ, अभ्र, तारापथ, अभ्र, तारापथ, फलक, दीव आदि। विप्र ब्राह्मण का, दृग आंख का और कगार किनारा का पर्यायवाची है। तो आकाश का देख लेते हैं।
एक तो व्योम हो गया, उसके बाद द्यौ हो गया, एक अभ्र हो गया, तारा पर ठीक है, फलक ठीक है, दिव हो गया, ये सब जो है आकाश के पर्यायवाची हैं, व्योम, दौ, अभ्र, दिव। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। घर का पर्यायवाची शब्द है घर का, बताइए घर का पर्यायवाची क्या होगा? घर का पर्यायवाची गेह होता है, गेह, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। चलिए आगे चलते हैं। घर का पर्यायवाची गेह है, इसके अन्य पर्यायवाची हैं निकेतन, भवन, सदन, आयतन, निलय, गृह, धाम, आवास। आश्रम का पर्यायवाची विहार होता है, बौद्ध विहार आप सुने हैं ना। तो घर में क्या महत्वपूर्ण हो रहा है? आयतन, आयतन भी घर का पर्यायवाची है, निलय भी घर का पर्यायवाची है, और गृह और धाम, आवास, ये सब ठीक है। आश्रम नहीं होगा, आश्रम का पर्यायवाची विहार है, विहार। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। सभा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? सभा का नहीं है ये पूछा गया, बताइए दोस्तों सभा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो सभा का परिषद होता है, बैठक होता है, महावर्तन होता है, जबकि सम्मिलित जो है सभा का पर्यायवाची नहीं है। सम्मिलित सभा का पर्यायवाची नहीं है। परिषद, बैठक, महावर्तन। चलिए आगे चलते हैं। सभा का पर्यायवाची अधिवेशन, संगीति, परिषद, बैठक, महासभा इत्यादि है। तो इसमें जो है बहुत संगीतियां हुई है ना, वही कह रहा है। अधिवेशन, संगीति, परिषद, बैठक, महासभा इत्यादि है। सम्मिलित सभा का पर्यायवाची नहीं है, सम्मिलित होना। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अशुद्ध पर्याय समूह का चयन करिए। इसमें किसी विकल्प में अशुद्ध, अशुद्ध का मतलब कि एक एक ही चीज का पर्यायवाची नहीं दिया गया, उसको आपको बताना है। बताइए, फटाफट आंसर करिए।
तो इसमें देखिए अरविंद, कंज, नलिन ये कमल के पर्यायवाची हैं। आगार, निलय, धाम घर के पर्यायवाची हो गए। आगार, निलय, धाम ये घर के पर्यायवाची हो गए। और जो है ये सब चोर के पर्यायवाची हैं। दस्यु, मोसक, खनक चोर के पर्यायवाची हैं। और पीयूष और सुधा अमृत के पर्यायवाची हो गए, जबकि दृग जो हो गया आंख का हो गया। तो यही जो हो गया ऑप्शन डी आपका क्या है, अशुद्ध है। अरविंद, कंज, नलिन कमल हो गया, आगार, निलय, धाम घर हो गया, दस्यु, मोसक, खनक चोर हो गया, और पीयूष और सुधा अमृत का, दृग आंख का। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। पीयूष और सुधा किसके पर्यायवाची हैं? अमृत के पर्यायवाची हैं, जबकि दृग जो है आंख का पर्यायवाची है। अरविंद, कंज, नलिन कमल के पर्याय हैं, आगार, निलय, धाम गृह के पर्याय हैं। दस्यु, मोसक, खनक, दस्यु, मोसक, खनक किसके पर्यायवाची हैं? चोर के। तो ये रहा इस प्रश्न की व्याख्या। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। फूल का पर्यायवाची नहीं है, बताइए। फूल का पर्यायवाची नहीं है, बताइए। तो देखिए इसमें होगा क्या, सुमन, पुष्प, कुसुम ये तीनों जो है फूल के पर्यायवाची हो गए, जबकि तनुजा जो है फूल का नहीं बल्कि किसका पर्यायवाची है, पुत्री का। तनुजा हो गया पुत्री का पर्यायवाची हो गया। ऑप्शन सी आपके आपके क्या हो गया यहाँ पर आंसर होगा, तनुजा जो है पुत्री का पर्यायवाची हो गया। चलिए आगे चलते हैं। फूल के पर्यायवाची कौन कौन से हैं? सुमन, पुष्प, प्रसून, कुसुम, जबकि तनुजा पुत्री का पर्यायवाची है, पर्यायवाची। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा उत्कंठित का पर्यायवाची नहीं है, बताइए। फटाफट आंसर करिए दोस्तों, बताइए दोस्तों, फटाफट आंसर करिए। उत्कंठित का पर्यायवाची नहीं है, तो अभिलाषा जो है उत्कंठित का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है ना। बाकी सब जो है इच्छुक, लालायित, उत्सुक, ये सभी जो है उत्कंठित के पर्यायवाची हैं। तो इस प्रकार से आपका आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। चलिए आगे चलते हैं।
अभिलाषा उत्कंठित का पर्यायवाची नहीं है। इच्छुक, लालायित, उत्सुक उत्कंठित के पर्यायवाची हैं, उत्कंठित। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। बागेश्वरी का पर्यायवाची शब्द क्या है? वागेश्वरी, बताइए। वागेश्वरी के पर्यायवाची शब्द क्या है? तो वागेश्वरी सरस्वती का पर्यायवाची है और सरस्वती जी का पर्यायवाची क्या होता है? शारदा होता है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। वागेश्वरी जो है सरस्वती जी का पर्यायवाची होता है और शारदा भी होता है। वागेश्वरी और शारदा सरस्वती के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। वागेश्वरी के पर्यायवाची सरस्वती, भारती, शारदा, वाग्देवी, वीणा पाणी, हंसवाहिनी आदि है। कमल, कमला जो है लक्ष्मी का पर्यायवाची है। कमला लक्ष्मी का पर्याय है तथा सुखदा सुख प्रदान करने वाले स्त्री को एवं प्रेमदा प्रेम प्रदान करने वाली स्त्री को कहते हैं। सुखदा जो है सुख प्रदान करने वाली स्त्री को तथा प्रेमदा प्रेम प्रदान करने वाली स्त्री को कहते हैं। सुखदा प्रेमदा। कमला लक्ष्मी याद रखिएगा इसको। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा अज्ञानी का पर्याय नहीं है? अज्ञानी का पर्याय नहीं है, बताइए। अज्ञानी का पर्याय नहीं है तो अज्ञानी का पर्याय नहीं है तो देखिए अज्ञानी का पर्याय हो गया अज्ञ, मूर्ख, अनभिज्ञ, ये तीनों अज्ञानी के पर्याय हैं, जबकि भिज्ञ जो है अज्ञानी का पर्याय नहीं है। अज्ञानी अज्ञ, अज्ञ का मतलब जिसके पास ज्ञान ना हो, अज्ञानी अज्ञ मूर्ख अनभिज्ञ, ये तीनों जो है अज्ञानी के पर्याय हैं, जबकि भिज्ञ जो है पर्याय नहीं है। यही आपका आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अज्ञ, अज्ञ के पर्याय हैं कौन कौन से? अज्ञानी, बेसमझ, अनभिज्ञ, मूर्ख, पागल, मूढ़, अनजान आदि प्राप्त होते हैं।
अज्ञ के पर्याय पर्याय तो अज्ञ से अज्ञानी समझिए। भिज्ञ के पर्याय हैं प्राज्ञ, भिज्ञ के पर्याय हैं प्राज्ञ, समझदार, बुद्धिमान, अक्लमंद, मेधावी, विज्ञ। तो यहाँ पर याद रखिएगा, अज्ञ जो है अज्ञानी का है और भिज्ञ जो है समझदार का है, ठीक है ना। अज्ञ याद रखिए, इसी में लोग कंफ्यूज करते हैं। अज्ञ अज्ञानी का हो गया और भिज्ञ हो गया समझदार का। चलिए और आगे चलते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द नम का पर्यायवाची नहीं है? बताइए। नम का पर्यायवाची आपको बताना है, तो <clears throat> नम का पर्यायवाची नहीं आपको बताना है। तो देखिए गीला, भीगा और आर्द्र, ये सब जो है नम के पर्यायवाची हो गए, जबकि आर्द्रा जो है नम का पर्यायवाची नहीं है। इस प्रकार से आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा। गीला, भीगा, आर्द्र ये सब नम के पर्यायवाची हैं, आर्द्रा जो है पर्यायवाची नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। आर्द्रा नम का पर्यायवाची नहीं है। गीला, भीगा, आर्द्र आदि नम के क्या हैं? पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द डर का पर्यायवाची नहीं है? बताइए। डर का पर्यायवाची नहीं है, तो इसमें जो देखिए डर का पर्यायवाची क्या क्या हो जाएगा? भीति, भय, त्रास, ये सभी जो है डर के पर्यायवाची हैं। और भीति के आधार पर स्थिति आपको भ्रमित करने के लिए दिया हुआ है, यही आपका डर का पर्यायवाची नहीं है। भीति, भय, त्रास, ये सब डर के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। देखिए जूनियर असिस्टेंट परीक्षा दो हज़ार उन्नीस में पूछा है कि सेकेंड शिफ्ट में भीति, भय, त्रास आदि डर के क्या हैं? पर्यायवाची हैं। भीति, भय, त्रास डर के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। कुशल का पर्यायवाची नहीं है, बताइए। सतहत्तर नंबर में बताइए, कुशल का पर्यायवाची नहीं है।
तो कुशल का पर्यायवाची इसका मतलब तीन होगा। तो दक्ष, निपुण, प्रवीण ये सब कुशल के पर्यायवाची हैं, जबकि अक्ष जो है कुशल का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन बी आपके यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए आगे चलते हैं। दक्ष, निपुण, प्रवीण, पारंगत, पटु आदि कुशल के पर्यायवाची हैं। दक्ष, निपुण, प्रवीण, पारंगत, पटु आदि कुशल के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। पक्षी का पर्यायवाची नहीं है, बताइए। पक्षी का पर्यायवाची नहीं है तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, द्विज, खग और विहग ये सब पक्षी के पर्यायवाची हैं। पंथी जो है खग पक्षी का पर्यायवाची नहीं है और यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं। द्विज, खग, विहग, शकुंत, पखेरु, नभचर आदि पक्षी के पर्यायवाची हैं। तो शकुंत जो है बहुत महत्वपूर्ण दिख रहा है। चलिए देख लेते हैं हम लोग पक्षी के पर्यायवाची में हम लोग पहला लिखते हैं शकुंत को। शकुंत हो गया, पखेरु हो गया और द्विज, खग, विहग आप ये सब जानते ही हैं। तो शकुंत जो है एक नया शब्द दिख रहा है। नया शब्द का मतलब कि हम लोग के सामने थोड़ा सा ऐसा दिख रहा है जो याद करने लायक है, शकुंत। चलिए आगे चलते हैं। पुत्री का पर्यायवाची नहीं है, बताइए कौन सा शब्द जो है पुत्री का पर्यायवाची नहीं है। तो इसमें जो है दुहिता, तनया, सुता ये सब जो है पुत्री के पर्यायवाची हैं, जबकि दौहित्री जो है पुत्री का पर्यायवाची नहीं है और यही आपका आंसर हो जाएगा। दुहिता, दुहिता के आधार पर ही आपको दौहित्री कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है। दुहिता, तनया, सुता ये सब पुत्री के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं। दुहिता, तनया, सुता, आत्मजा, तनुजा आदि पुत्री के पर्यायवाची हैं। तो पुत्री का पर्यायवाची क्या क्या हो गया, महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण। दुहिता भी ठीक है, तनया और सुता, आत्मजा ये सब होता है। तनुजा, आत्मजा भी लिखिए। दुहिता, आत्मजा, तनुजा ये सब जो है पुत्री के पर्यायवाची हैं।
चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। दुष्ट का पर्यायवाची नहीं है, बताइए। दुष्ट का पर्यायवाची नहीं है तो देखिए इसमें खल, दुर्जन, अधम, ये जो है दुष्ट के पर्यायवाची हैं। तो दोस्तों दुष्ट का पर्यायवाची क्या हो गया? खल, दुर्जन, अधम। जबकि खलक जो होता है दुष्ट का पर्यायवाची नहीं होता है, और यही आपका क्या होगा, आंसर हो जाएगा। प्रश्न देख रहे हैं ना, आपको पूछ रहा है कि कौन नहीं है, तो ये आपको जानना पड़ेगा कि कौन कौन है। या तो आपकी नसीब ठीक हो तो आप ये जानते हैं कि और सब हो या ना हो, लेकिन ये तो नहीं है। इस ऐसे प्रश्नों का दो प्रकार से उत्तर दिया जा सकता है, ठीक है ना। या तो आप जाने कि कौन कौन है तब ये निकाल लेंगे कि कौन नहीं है, या तो आप ये जाने कि और कुछ हो या ना हो, और कुछ आप जानते हो या न जानते हो, लेकिन ये जानते हैं कि ये नहीं होगा। और ये कैसे जानेंगे, जैसे पूछ ले कि भारत की राजधानी क्या है, तो आप ये जानते हैं कि दिल्ली हो या ना हो, लेकिन लखनऊ तो नहीं हो सकता, क्योंकि लखनऊ तो उत्तर प्रदेश की राजधानी है। तो ऐसे प्रश्नों का इस प्रकार से उत्तर दिया जाता है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। खल, दुर्जन, अधम, पामर आदि दुष्ट के पर्यायवाची हैं। दुष्ट के पर्यायवाची कौन कौन से हो गया? पामर भी हो गया, खल हो गया, और दुर्जन और अधम आप जानते हैं। पामर और खल ये दुष्ट के पर्यायवाची हैं। चलिए और आगे चलते हैं दोस्तों। क्या गंगा के पर्यायवाची नहीं है? गंगा और यमुना और नदी, इन तीनों का पर्यायवाची बहुत कंफ्यूज करता है, ठीक है ना। ऐसे लगता है कि इनमें एक दूसरे का मिलता जुलता है, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर है ही, देखिए कालिंदी जो देख रहे हैं ये यमुना का पर्यायवाची है। कालिंदी जो है यमुना का पर्यायवाची है, और बाकी सभी जो है मंदाकिनी, भागीरथी, सुरसरिता, ये सब जो गंगा के पर्यायवाची हैं। तो इसको याद रखिएगा, मैं आपको बताया हूँ कि गंगा, यमुना और नदी के पर्यायवाची में क्या होता है, कंफ्यूजन होता है। तो कालिंदी जो है यमुना का पर्यायवाची है, और यही आपका ऑप्शन सी क्या होगा, आंसर होगा। चलिए देखिए, गंगा का पर्यायवाची और यमुना का पर्यायवाची, इसीलिए दोनों का दिया हुआ है, ठीक है ना। तो गंगा का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? मंदाकिनी, भागीरथी, सुरसरिता, देवनदी। अब देखिए देवनदी आपको लगा कि नदी का पर्यायवाची हो गया। सुरसरी, देवपगा, जाहवी, विष्णुपदी, जाह्नवी, तो <clears throat> ये सभी जो है गंगा के पर्यायवाची हो गए, ठीक है ना।
अब देखिए यमुना का पर्यायवाची देखते हैं तो कालिंदी, अर्कजा, रवि तनया, कृष्णा, कृष्णा भी ये सब यमुना के पर्यायवाची है। तो आप यमुना का याद रख लीजिए, ठीक है ना, यमुना का याद रखिए, फिर वहां का निकालना आसान होगा। यमुना, कालिंदी, कालिंदी, अर्कजा, रवि तनया, कृष्णा, कृष्णा भी यमुना का पर्यायवाची है। तो कालिंदी, अर्कजा, रवि तनया, कृष्णा के पर्यायवाची हैं और बाकी जो आएंगे उसको मान के गंगा का चला जाएगा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। तो देखिए जाह्नवी, विष्णुपदी ये कंफ्यूज करता है। जाह्नवी, विष्णुपदी, सुरसरी, मंदाकिनी, भागीरथी, सुरसरी, सुरसरिता, देवनदी। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। तो याद रख लीजिए इन दोनों को, जाह्नवी और विष्णुपदी गंगा का पर्यायवाची है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है बिजली का पर्यायवाची नहीं है, बताइए। बिजली, बिजली का पर्यायवाची नहीं है। तो देखिए तड़ित बिजली का पर्यायवाची है, चंचला भी बिजली का पर्यायवाची है, सौदामिनी भी बिजली का पर्यायवाची है, जबकि चंचरी जो है बिजली का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है ना। और यही आपको क्या हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा। तड़ित, चंचला, सौदामिनी ये सब बिजली के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। देख रहे हैं क्या कह रहा है, चंचरी जो है भ्रमरी, भंवरा का मेहरारू, ठीक है ना भाई, भंवरा की बीबी हो गई चंचरी, ऐसे याद करिए। भंवरी तो चंचरी जो है भंवरा की औरत हो गई, पत्नी हो गई, ठीक है ना, अरे उसकी बेगम हो गई चंचरी, याद रखिए तब याद होगा। और बिजली के पर्यायवाची क्या है, तड़ित, चंचला, सौदामिनी, विद्युत, दामिनी, क्षण प्रभा, चपला। तो यहाँ पर बहुत अच्छा अच्छा दिया हुआ है। तो बिजली में क्या याद करने लायक है, तो देखिए तड़ित याद रहता है, चंचला भी याद रहता है, सौदामिनी भी याद रहता है, विद्युत याद रहता है, लेकिन दामिनी याद नहीं रहता है। दामिनी क्षण प्रभा भी देख लीजिए, क्षण भर में आती है बिजली और नुकसान करके चली जाती है, ठीक है ना। तो ये तो बहुत बढ़िया प्रश्न निकला। चंचरी जो है याद रखिए कि भौरा की क्या है, भौरा की बेगम है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। तो निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पहाड़ के पर्यायवाची नहीं है, बताइए। पहाड़ का पर्यायवाची नहीं है आपसे पूछा है। तो देखिए अचल, गिरी, अद्रि ये सब जो है पहाड़ के पर्यायवाची हैं, जबकि अचला जो है पृथ्वी का पर्यायवाची है। अचला जो है पृथ्वी का पर्यायवाची है। अचल, गिरी, अद्रि ये पहाड़ के पर्यायवाची है और अचला जो है किसका पर्यायवाची है, पृथ्वी का पर्यायवाची है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अचला पृथ्वी का पर्यायवाची है, पहाड़ के पर्यायवाची हैं। पहाड़ के क्या क्या हो जाएंगे? अचल, गिरी, अद्रि, भूधर, महीधर, नग आदि। पृथ्वी के पर्यायवाची क्या क्या हो जाएंगे? धरती, धरा, वसुंधरा, वसुधा, इला, भू, धरणी, भूमि, उर्वी। तो हम लोग दोनों को देखेंगे। तो पहले तो देख लेते हैं पहाड़ के। पहाड़ के पर्यायवाची क्या हो जाएगा? अचल, वो चलता नहीं है, गिरी हो गया, अद्रि, अद्रि हो गया, भूधर हो गया, महिधर हो गया, नग हो गया। ये सब जो है पहाड़ के पर्यायवाची हो गए। जबकि पृथ्वी का पर्यायवाची क्या हो गया? धरती, धरा, वसुंधरा, वसुधा, इला। इला याद रखिए, भू भी याद रखिए, धरणी, भूमि, उर्वी याद रखिए, उर्वी ये भी पृथ्वी का पर्यायवाची हो गया। तो इला, भू, उर्वी, अद्रि और नग। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। बादल का पर्यायवाची नहीं है, बताइए। तो बादल का पर्यायवाची नहीं है आपको बताना है 84 में, तो बताइए। तो देखिए जलद, जहां पर द लग जाता है, जल के पर्यायवाची में जहां पर द लग जाता है वो बादल का होता है। जलद, घन, अभ्र ये सभी बादल के पर्यायवाची हैं। और जहां पर ज लग जाता है पानी में वो कमल का पर्यायवाची हो जाता है। तो तोयज क्या होगा? कमल का पर्यायवाची होगा। तोयज जो होगा कमल का पर्यायवाची होगा। इस प्रकार से ऑप्शन बी आपका क्या होगा? करेक्ट होगा। जलद, घन, अभ्र।
चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। तो यह बादल का नहीं बल्कि कमल का पर्यायवाची है, ठीक है ना। बादल के पर्यायवाची क्या क्या हैं? जलद, घन, अभ्र, मेघ, पयोधर, जलधर, नीरद, वारिद, अम्बुद, बलाहक। बलाहक हम लोग देखे थे पहली वीडियो में भी आदि। और कमल के क्या क्या हो गए? नीरज, अंबुज, जलज, सरोज। ज लग जाता है वहां पर, पानी के पर्यायवाची में ज लगाने से क्या बन जाता है? कमल का पर्यायवाची हो जाता है। तो हम लोग देखेंगे बादल के पर्यायवाची क्या क्या से हैं। जलद हो गया, घन हो गया, घन बादल, अभ्र बादल, मेघ, पयोधर, पयोधर हो गया, जलधर, नीरद, वारिद, अंबुद, बलाहक भी किसका पर्यायवाची हो गया? बादल का। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। हवा का पर्यायवाची नहीं है, बताइए। हवा का पर्यायवाची नहीं है तो अनल जो होता है हवा का नहीं बल्कि किसका होता है? आग का होता है, अग्नि का होता है, अग्नि। और यही नहीं होगा, उसके बाद हवा का अनिल हो जाता है, पवन हो जाता है, समीर हो जाता है। इस प्रकार से ऑप्शन ए क्या होगा आपका आंसर होगा, अनिल, पवन, समीर, अनल आग का होता है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अनल जो है अग्नि का पर्यायवाची है। हवा के पर्यायवाची कौन कौन से हैं? अनिल, पवन, समीर, वायु, वात, मारुत, बयार, प्रकंप, प्रकंपन। हवा का प्रकंपन, प्रकंपन, मारुत, वात, बयार। बयार तो हवा का याद रहता है। तो प्रकंपन, मारुत, वात ये सब जो है किसके हैं? हवा के हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। आंख का पर्यायवाची नहीं है, हर जगह देख रहे हैं ना, नहीं वाला करके पूछ रहा है। तो बताइए दोस्तों आंख का पर्यायवाची कौन नहीं है? तो देखिए अच्छी, नयन, दृग ये सब आंख के पर्यायवाची हैं, जबकि दृगंबु जो है ये आंसू का पर्यायवाची है।
दृगंबु जो है आंसू का पर्यायवाची है। तो यही आपको क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। दृगंबु आंसू का पर्यायवाची है। आंख के पर्यायवाची कौन कौन से हैं? अच्छी, नयन, दृग, नेत्र, चक्षु, लोचन आदि। ठीक है ना, अच्छी, नयन, दृग, नेत्र, चक्षु, लोचन आदि। और दृगंबु जो है आंसू का पर्यायवाची है। और आगे चलते हैं, कमल का पर्यायवाची नहीं है, बताइए। द, द किसका हो जाता है? बादल का। यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। जैसे हम लोग देख रहे हैं नीरज, उत्पल, अरविंद, ये सब कमल के हो गए। और वारिद जो हो गया बादल का पर्यायवाची है। चलिए और आगे चलते हैं। वारिद जो है कमल का नहीं बल्कि बादल का पर्यायवाची है। कमल के अन्य पर्यायवाची क्या हैं? नीरज, उत्पल, अरविंद। नीरज, उत्पल, अरविंद। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। कौमुदी का पर्यायवाची है, कौमुदी बताइए। तो कौमुदी जो होता है चांदनी का पर्यायवाची होता है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा आपका यहाँ पर। चलिए आगे चलते हैं। चांदनी, ज्योत्सना, जुन्हाई, अजोरिया, चंद्रिका आदि कौमुदी के पर्याय हैं। चांदनी, ज्योत्सना, जुन्हाई, अजोरिया, चंद्रिका आदि कौमुदी के पर्याय हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। भंवरा का सही पर्यायवाची शब्द है, बताइए। भंवरा का सही पर्यायवाची शब्द आपको बताना है, बताइए। भंवरा का पर्यायवाची बताइए। तो भ्रमर, भ्रमर मीन्स भंवरा होता है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। चलिए आगे चलते हैं। और भंवरा की बेगम कौन थी? भंवरा की बेगम चंचरी थी, चंचरी। भंवरा की बेगम चंचरी थी। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। भंवरा के पर्यायवाची हैं कौन कौन से? भ्रमर, मधुप, भृंग, अली, षटपद, द्विरेफ, मधुकर। ठीक है ना, तो ये जो है महत्वपूर्ण है। भंवरा पूछता भी है, खूब पूछता है। भंवरा की तरह डोलना, भ्रमर, मधुप, भृंग, अली, षटपद, द्विरेफ, फ, मधुकर। तो ये हो गया भृंग, अली, षटपद, द्विरेफ, ये सब जो है भंवरा के पर्यायवाची हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। समुद्र का पर्यायवाची बताइए। समुद्र का पर्यायवाची क्या होगा? समुद्र का पर्यायवाची होता है अर्णव। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। समुद्र का पर्यायवाची होता है अर्णव। चलिए आगे चलते हैं। समुद्र का पर्यायवाची शब्द है अर्णव। समुद्र के अन्य पर्यायवाची कौन से हैं? पारावार, अवधि, नदीस, वागीस आदि। समुद्र, समुद्र का पहला तो अर्णव लिख लीजिए, पारावार लिखिए, अर्णव, पारावार, अवधि, नदीस, वारिस, सब याद करने लायक है। नदीस, वारिस। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। सौदामनी, सौदामनी किसका पर्यायवाची है बताइए? सौदामनी जो है विद्युत का पर्यायवाची है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। सौदामनी विद्युत का पर्यायवाची है। चलिए और आगे चलते हैं। सौदामनी शब्द का पर्यायवाची शब्द विद्युत है। इसके अन्य पर्यायवाची हैं चंचला, चपला, दामिनी, तड़ित, क्षण प्रभा। हम लोग देखे हैं चंचला, चपला, दामिनी, तड़ित, क्षण प्रभा। चलिए और आगे चलते हैं दोस्तों। संरचना शब्द के लिए कौन सा पर्याय शब्द अनुचित है बताइए? उचित और अनुचित दो होता है ना, उचित नहीं अर्थात कौन इसका पर्यायवाची नहीं है? संरचना बताइए। तो संरचना का पर्यायवाची कौन सा नहीं होगा? तो संरचना का पर्यायवाची उद्भावना नहीं होगा, विरचित होगा, संघटना होगा, रचना विन्यास होगा। ये सब संरचना का पर्यायवाची है। विरचित, संघटना, रचना विन्यास, जबकि उद्भावना जो है संरचना का पर्यायवाची नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। संरचना शब्द के पर्याय विरचित, संघटना, रचना विन्यास है, जबकि उद्भावना संरचना का पर्याय नहीं है। UPSSSC ने प्रश्न का उत्तर ए माना जो सही नहीं है, ठीक है ना। UPSSSC विरचित को मान लिया, तो ये रिसर्च करके बताते हैं Ghatna Chakra वाले भाई लोग।
तो संरचना के विरचित संघटना रचना विन्यास। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। स्वच्छ शब्द का पर्यायवाची शब्द बताइए। स्वच्छ शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? स्वच्छ का पर्यायवाची निर्मल होता है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। चलिए और आगे चलते हैं। स्वच्छ का पर्यायवाची क्या होगा? निर्मल। पर्यायवाची शब्द सुने, मृगधर। मृगधर का पर्यायवाची बताइए। तो मृगधर जो है चंद्रमा का पर्यायवाची है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। मृगधर जो है चंद्रमा का पर्यायवाची है। चलिए और आगे चलते हैं दोस्तों। मृगधर और मृगांक दोनों चंद्रमा के पर्यायवाची हैं। तो चलिए दोस्तों, मृगधर और मृगांक दोनों चंद्रमा के पर्यायवाची हैं। पराग, पराग का पर्यायवाची बताइए। पराग का पर्यायवाची होगा सुगंध, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। पराग के पर्याय हैं पुष्प रज, पुष्प धूलि, केसर, सुगंध। पराग के पर्याय हैं पुष्परज, पुष्प धूलि, केसर, सुगंध आदि। कमल के फूल पर भौरे मंडराते हैं, ठीक है ना, पर्यायवाची नहीं है। बताइए भौरा का कौन सा पर्यायवाची नहीं है? तो जलज क्या होता है? जलज बताइए। जलज तो होता है कमल का। वही मैं कह रहा हूं कि और कुछ जाने या न जाने ऐसे प्रश्नों का ऐसे उत्तर दिया जा सकता है। जलज जो होता है कमल का हो जाता है। तो भौरा का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? हो जाएगा मधुकर, मधुप और भ्रमर, ये तीनों भौरा का पर्यायवाची हो गया। तो दोस्तों इस प्रकार से ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं। जलज भौरे का नहीं बल्कि कमल का पर्यायवाची है। अन्य पर्यायवाची कौन कौन से हो गए? सरोज, अब्ज, पंकज, अरविंद, कंज, नलिन, ताम्रस आदि। जबकि मधुकर, मधु, भ्रमर आदि भौरे के पर्यायवाची हैं। तो यहाँ पर कमल का ही देख लिया जाए एक बार। कमल का क्या हो? सरोज हो गया, ठीक है। अब्ज, पंकज ठीक है, अरविंद भी ठीक है, कंज देख लीजिए, नलिन, ताम्रस, ये सभी जो है कमल के पर्यायवाची हैं। चलिए और आगे चलते हैं दोस्तों। और ये रहा आज का अंतिम प्रश्न। बताइए, आकाश में चंद्रमा चमक रहा है, रेखांकित शब्द का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है ना। तो खूब घुमा घुमा के पूछा है, इसका मतलब कि यहाँ से आसान क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है। बताइए, तो यहाँ पर देख रहे हैं कि रसाल जो है ये आम का पर्यायवाची है, तो आकाश का तो हुआ नहीं, तो आकाश का क्या क्या हो जाएगा? व्योम, गगन, नभ, ये तीनों आकाश के हो जाएंगे और ये जो है आकाश का नहीं होगा, यही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। रसाल जो है आम का पर्यायवाची है, आकाश के पर्यायवाची व्योम, गगन, नभ, द्यौ, अभ्र, अंबर, आसमान। तो द्यौ, अभ्र को याद कर लीजिए। और आम के पर्यायवाची हो गए आम्र, सहकार, अमृत फल, अति सौरभ। आम का क्या क्या हो जाएगा? सहकार, अमृत फल, अति सौरभ, ठीक है ना। और आकाश वाले में द्यव और अभ्र को देख लीजिए, आकाश का क्या हो जाएगा? द्यव और अभ्र। तो इस तरह से दोस्तों ये खत्म हुआ। अब हम लोग आगे देखेंगे वाक्यांशों के लिए एक शब्द अगले वीडियो में। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके शेयर करें ताकि आपके दूसरे मित्र तक भी पहुंचे। और इसको पर्यायवाची को कई जगह से नहीं, एक जगह से बार बार पढ़िए, ठीक है ना। इसको पर्यायवाची की वीडियो को बार बार देखेंगे तो ये सब चीज़ याद हो जाएगा और यहीं से पूछा जाएगा, इसी में से पूछेगा, ठीक है। और <clears throat> अंत में चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के Icon को प्रेस करें ताकि आपको हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए दोस्तों, तो धन्यवाद, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।